रज़वी किताब घर, पेज नंबर 124 मुकाशफ़तुल कलब। मुझे तेरे इज़्ज़त व जलाल की कसम, जब तक इंसान की ज़िंदगी का रिश्ता कायम रहेगा, मैं उसे गुनाहों पर उकसाता रहूँगा। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मुझे अपने इज़्ज़त व जलाल की कसम, मैं उनकी ज़िंदगी की आखिरी सांसों तक उनके गुनाहों पर तौबा कर, तौबा का पर्दा डालता रहूँगा। फरमाने रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नेकियाँ गुनाहों को इस तरह दूर ले जाती हैं जैसे पानी मैल को बहा ले जाता है, यानी दूर कर देता है। जनाब सईद बिन मुसैयब रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि यह आयत उस शख्स के बारे में नाजिल हुई जो गुनाह करता, फिर तौबा कर लेता, फिर गुनाह करता और फिर तौबा कर लेता था। जनाब फुजैल रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, रब्बे जुलजलाल का इरशाद है, गुनाहगारों को बसारत दे दो, अगर वह तौबा करे तो मैं कबूल कर लूँगा। सिद्दीकीन को आगाह कर दीजिए, अगर मैंने आमाल का वज़न किया तो उन्हें अजाब से कोई नहीं बचा सकता। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा का इरशाद है, जो गुनाहों की याद में शर्मिंदा हो गया और उसका दिल खौफ खुदा से कांप गया, उसके गुनाहों को मिटा दिया जाता है। गुनाहों से बचाने वाला सिर्फ रब्बे जुलजलाल है। रिवायत है कि अल्लाह ताला के एक नबी ने ख़ता सरजद हुई। अल्लाह ताला ने वही की कि अगर तुमसे दोबारा कोताही हुई तो मेरे अजाब से नहीं बच सकोगे। नबी ने अर्ज़ की कि ए अल्लाह, तू तो है और मैं मैं मुझे तेरे इज्जत व जलाल की कसम, अगर तू मुझे गुनाहों से ना बचाए तो मैं नहीं बच सकूँगा। इस पर अल्लाह ताला ने उन्हें गुनाहों के ख़यालात से भी महफूज कर दिया। तौबा का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। हज़रत इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हुमा से एक शख्स ने दरियाफ़्त किया, मैं गुनाहों गुनाह करके बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ, मेरे लिए तौबा है। आपने मुंह फेर लिया। जब दोबारा उस शख्स की तरफ देखा तो आपकी आंखों से आंसू बह रहे थे। फरमाया, जन्नत के आठ दरवाजे हैं, खोले भी जाते और बंद भी किए जाते हैं, सिवाय तौबा के दरवाजे के वह कभी भी बंद नहीं होता। अमल करता रहे और रब की रहमत से मायूस न हो। रिवायत है कि बनी इसराइल में से एक जवान शख्स ने शख्स ने बीस साल लगातार अल्लाह।